आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग Flipkart की तरह एक ECommerce website क्रिएट करेंगे एंड जो भी आप Flipkart पे कर सकते हो वो सारे के सारे ऑप्शंस इस वेबसाइट के ऊपर प्रेजेंट है। यहाँ पे हम ऑनलाइन पेमेंट भी करा सकते हैं, कार्ड भी एक्सेप्ट कर सकते हैं, यूपीआई पेमेंट करा सकते हैं, क्रेडिट कार्ड करा सकते हैं, सारे ऑप्शंस यहाँ पे रहने वाले हैं। इवन यहाँ पे add to cart and all जो भी फीचर्स आप एक ऑनलाइन शॉपिंग कार्ट पे देखते हो, जैसे Flipkart है, अमेजॉन है या जो भी ऐसे वेबसाइट्स हैं, वो एज इट इज़ चीज़ें आप इस वेबसाइट के ऊपर कर सकते हो। और मेरे स्टेप्स को फॉलो करके आप बहुत ही ईजी वे में इस ऑनलाइन ECommerce website को बहुत ही ईजिली क्रिएट कर लोगे। इस ECommerce website को क्रिएट करने के लिए मैं यहाँ पे WordPress का यूज़ करने वाला हूँ। तो अगर आपने पहले कभी कोडिंग नहीं की है, कभी कोई वेबसाइट क्रिएट नहीं किया है, तो भी आप मेरे स्टेप्स को फॉलो करके बहुत ही ईजी वे में इस वेबसाइट को क्रिएट कर लोगे। तो फटाफट हम यहाँ पे इस वेबसाइट के डेमो को चेक कर लेते हैं ताकि आपको स्टार्टिंग में ही एक आइडिया हो जाए at the end of this video आप यहाँ पे क्या बना करके रेडी करने वाले हो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और एक बार ज़रूर चैनल के प्लेलिस्ट को जाके देखें, यहाँ पे आपको web designing, web development, software development, game development के ट्यूटोरियल मिल जाएंगे, आपको ज़रूर पसंद आएगा। ऑलराइट, सो ऊपर टॉप बार में आप देखोगे आपका एक टाइटल होगा, यहाँ पे आपके सोशल मीडिया के लिंक होंगे, जो भी आपको दिखाना हो यहाँ क्लिक करने पे फेसबुक ओपन होना चाहिए, लिंक्डइन होना चाहिए, पिंटरेस्ट होना चाहिए, Twitter, इंस्टाग्राम, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे लिंक कर सकते हो। इसके नीचे आप एक लोगो रखोगे, यहाँ पे एक सर्च बार है, अगर किसी प्रोडक्ट को यहाँ पे सर्च किया जाए तो उसे बहुत ही ईजिली फाइंड आउट किया जा सकता है। यहाँ पे आपका विश लिस्ट है, लॉग इन लॉग आउट करना है तो वो डिटेल यहाँ पे है, ये आपका कार्ट है। इसके नीचे आपका नेविगेशन मेन्यू है, यानी कि मेन्यू बार है। यहाँ पे भी आपके पास एक ऑप्शन है ड्रॉप डाउन के अंदर जिसको आप देख सकते हो, एनिमेट होकर के आएगा। यहाँ पे आपके सामने home, shop, fashion, most popular, cart, wish list and contacts का ऑप्शन है और ये सारे ही पेजेस डायनामिक है और ये काम करते हैं। डायनामिक से मेरा मतलब ये है कि फ्रंट एंड जो, जो आप देख पा रहे हो वो तो है ही है, इसके साथ साथ इसका एक डेटाबेस भी है। राइट हैंड साइड पे आपका बेसिक कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन जो कि आपका phone number and email address है, ये दोनों चीज़ें डमी है और ये किसी पर्सन को बिलोंग नहीं करती है, तो इस पर आप कॉन्टैक्ट ना ही करें। ऑलराइट, इसके नीचे आपको मिलेगा एक प्रोडक्ट का बहुत बड़ा सा बैनर। इसके नीचे आप दो प्रोडक्ट को यहाँ पे दिखा सकते हो। प्रोडक्ट्स के टाइटल को, उसके प्राइस को इग्नोर करें, क्योंकि यहाँ पे मैंने रैंडम चीज़ें रखी हुई है तो उसको आप इग्नोर करें। अगर आपको दिखता है कि सामने यहाँ पे शूज़ पड़ा हुआ है लेकिन मैंने उसको शर्ट लिख दिया या कुछ और लिख दिया तो उसको टोटली इग्नोर करें, क्योंकि जब हम इसको क्रिएट करेंगे तो मैं आपको सारी चीज़ें एडिट करना और चेंज करना सिखाऊंगा। यहाँ पे आप देखोगे आप इसको चेंज भी कर सकते हो और डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स यहाँ पे आपको दिखाई देंगे। इसी के साथ साथ यहाँ पे एक ऑप्शन है फ्री शिपिंग हम प्रोवाइड करते हैं अगर आपका ऑर्डर जो है इस प्राइस पॉइंट से ऊपर गया तो। करेंसी को भी आप अपने हिसाब से बहुत ही ईजिली चेंज कर सकते हो।
बाकी डिटेल्स आप पढ़ सकते हो, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन है, ये है, वो है। यहाँ पे भी आपके सामने एक ऑप्शन है, यहाँ पे एक स्लाइडर है जो एक इमेज लोड हो रहा है, चेंज हो रहा है। कुछ प्रोडक्ट्स है यहाँ पे, इसके ऊपर एक माउस लेके जाने पे ऑप्शन आ रहा है ऐड टू कार्ट का, विश लिस्ट का, उसका प्रोडक्ट का प्राइस एंड एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन। अगर किसी प्रोडक्ट के ऊपर क्विक व्यू किया जाए तो यहाँ पे उस प्रोडक्ट का डिटेल आ जाएगा एंड जो भी उस प्रोडक्ट के मल्टीपल इमेजेस दिए होंगे वो यहाँ पे लोड होगा। ठीक है, मैंने यहाँ बनाता टाइम कोई भी इमेज रख दिया था तो यहाँ पे वॉच भी आ गया, इसको भी टोटली आप इग्नोर करें। मेन मकसद मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, प्रोडक्ट के मल्टीपल इमेजेस आप देख सकते हो, उसका प्राइस देख सकते हो, उसके डिटेल देख सकते हो, कलर कॉम्बिनेशन देख सकते हो। इन शॉर्ट आपको उसका सारा डिस्क्रिप्शन यहाँ पे देख सकते हो। अगर आपको बहुत ही डिटेल में इसको देखना है तो आप यहाँ पे क्लिक करोगे ताकि इस प्रोडक्ट का डिटेल्ड पेज जो है वो यहाँ पे ओपन हो जाए और यूज़र आपका इस प्रोडक्ट के सारी चीज़ों को चेक कर सके। तो ये हमारा प्रोडक्ट का डिटेल्ड पेज है। यहाँ पे उसके मल्टीपल इमेजेस रहेंगे जो भी आपने प्रोवाइड किए हैं। यहाँ पे माउस लेकर के जाने पे हल्का सा जूम हो जाएगा एंड वही एज इट इज़ है। और यहाँ पे आप ऐड टू कार्ट कर सकते हो, क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हो, यहाँ से कार्ट में ऐड कर सकते हो। बहुत ही ईजिली आप इन सारे ऑपरेशंस को परफॉर्म कर सकते हो। मैं यहाँ पे इसको फेवरेट्स में ऐड कर रहा हूँ, यानी कि विश लिस्ट में ऐड कर रहा हूँ फिलहाल के लिए। अब हम वापस आते हैं अपने होम पेज के ऊपर। यहाँ पे अगर नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे भी एक स्लाइडर टाइप का लगा हुआ है जिसके अंदर और प्रोडक्ट साइड में है। इसके नीचे आपके पास कैटेगरी स्लाइडर है, अलग-अलग चीज़ें यहाँ पे लिस्ट की गई है। आप इसको ऐसे स्लाइड करके देख सकते हो। फैशन, मोस्ट पॉपुलर, ये वो, जिस पे क्लिक करोगे उसके अकॉर्डिंग पेजेस खुलेंगे, बट ऑब्वियसली आपने वो पेज पहले डिज़ाइन किया हो। नीचे भी कुछ प्रोडक्ट्स है यहाँ पे, मैं आपको बाय करके भी दिखाऊंगा, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करके भी दिखाऊंगा, सो डोंट वरी। यहाँ पे आप देख सकते हो अलग-अलग प्रोडक्ट्स यहाँ पे लिस्ट हुए हैं। एक बैनर है, कोई सेल है, क्या है वो आप यहाँ दिखा सकते हो। फिर नीचे एक और कैटेगरी है, फिर एक एडवर्टीजमेंट है और उसके नीचे आपका एक फुटर है जो कि हर पेज पे आपका कॉमन रहने वाला है। इसी के साथ साथ यहाँ पे कार्ट का ऑप्शन है। मैं यहाँ पे ऊपर स्क्रॉल कर रहा हूँ, शॉप के पेज के ऊपर आपको जा करके दिखाता हूँ। और मैं आपको हर एक पेज को बार बार हर एक प्रोडक्ट के ऊपर क्लिक करके नहीं दिखा रहा क्योंकि आप समझ चुके हो क्लिक करने पे क्या आपको दिखेगा। यहाँ कुछ फिल्टर ऑप्शंस हैं, ग्रेड ये वो कैसा आपको रखना है, शॉर्टिंग के ऑप्शंस हैं, प्रोडक्ट यहाँ पे लिस्ट किए गए हैं। तो कुछ इस तरीके से ये आपको देखने को मिलेगा। राइट हैंड साइड पे भी फिल्टर ऑप्शन है, बाय प्राइस ये वो वगैरह वगैरह, बहुत सारे ऑप्शंस दिए हैं, उसके अकॉर्डिंग आप इसको फिल्टर कर सकते हो एंड उसके अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसी तरीके से यहाँ पे एक फैशन का पेज है जिसके अंदर टॉप कैटेगरी के फैशन प्रोडक्ट होंगे, मोस्ट पॉपुलर प्रोडक्ट्स को आप यहाँ पे लिस्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपके पॉपुलर प्रोडक्ट्स दिखाई देंगे। कार्ट का एक ऑप्शन है, कुछ ऐड करोगे तो कार्ट में दिखाई देगा। विश लिस्ट का एक ऑप्शन है, अगर कोई प्रोडक्ट आपने विश लिस्ट में डाल के रखा है तो वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। थोड़ी देर पहले हमने इसको ऐड किया था, खैर ये आउट ऑफ स्टॉक है, इसको इग्नोर करें। कॉन्टैक्टस के पेज की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे हमारा कॉन्टैक्टस का एक बेसिक सा पेज है, कॉन्टैक्टस की डिटेल्स को यूज़र यहाँ पे फिल कर सकता है। अब हम यहाँ पे कार्ट के पेज को देख लेते हैं। करंटली तो ये एक एम्प्टी है, बट मैं यहाँ पे किसी प्रोडक्ट को ऐड कर देता हूँ। तो चलिए यहाँ पे हम जाते हैं अपने होम पेज के ऊपर एंड मैं आपको दो चीज़ें बाय करके दिखाता हूँ। यहाँ पे देख लेते हैं सबसे महंगी चीज़ क्या है हमारे पास। तो एक टी शर्ट है फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ की। सो मैं इसको कर देता हूँ यहाँ से ऐड टू कार्ट। आप देखोगे ये कार्ट अपडेट हो जाएगा, यहाँ पे लिख करके आएगा वन। ये देख सकते हो आप। मैं इसको फ़िलहाल के लिए क्लोज़ कर रहा हूँ यहाँ से। नीचे स्क्रॉल करते हैं, एक चश्मा भी है हमारे पास नौ हज़ार रुपये का।
मैंने इसको भी कर दिया ऐड टू कार्ट ताकि ये भी कार्ट में ऐड हो जाए। यहाँ पे नंबर बढ़ जाएगा, स्लाइडर आना होगा तो भाई यहाँ पे खुल करके आ जाएगा, ठीक है। ये यहाँ पे आ चुका है। मैंने कहा व्यू कार्ट ताकि मैं देख सकूँ मैं कौन कौन से प्रोडक्ट यहाँ पे बाय करने वाला हूँ। यहाँ पे आप देखोगे हमारा कार्ट का पेज ओपन हो चुका है, प्रोडक्ट के बेसिक डिटेल्स हैं। अगर आपके पास कोई कूपन कोड है तो आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आप यूज़र को प्रोवाइड कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है। मेरे पास एक कूपन कोड है Cyber Warriors, अगर मैं इसको अप्लाई करता हूँ तो करंटली मेरा टोटल है दस हज़ार पाँच सौ। अगर मैं इस कूपन कोड को अप्लाई कर दूँ यहाँ पे तो पाँच सौ रुपये ऑलमोस्ट ऑफ हो जाएगा यहाँ पे। तो आप देख सकते हो प्रोडक्ट हमारा अब टोटल डिस्काउंट हमारा यहाँ पे ऐड हो गया और ये मुझे यहाँ पे पे करना है। तो ये कुछ प्रोडक्ट है जो मैं आपको बाय करके दिखा रहा हूँ। अब ये कहता है प्रोसीड टू चेकआउट, मैंने इसके ऊपर क्लिक किया तो ये मेरा चेकआउट का पेज है। यहाँ पे मुझे अपने सारे बेसिक डिटेल प्रोवाइड करने हैं, अपना एड्रेस वगैरह प्रोवाइड करना है ताकि प्रोडक्ट मेरे घर पे डिलीवर हो सके। आप भी अपना ECommerce website बनाओगे और कोई प्रोडक्ट सेल करोगे तो ऑब्वियसली आप भी कस्टमर को भेजने ही वाले हो, तो उसी तरीके से आपको इसको सोच करके चलना है। तो मैं फटाफट से यहाँ पे अपने बेसिक डिटेल यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो मैंने डमी डेटा यहाँ पे पास कर दिया है और यहाँ पे जो भी कॉन्टैक्ट डिटेल्स दिखती हैं उससे मेरा कोई लेना देना नहीं है, तो खामखा इस पर कॉन्टैक्ट ना ही करे। सो ये मैंने उस तरीके से पास कर दिया। मेरे पास यहाँ पे कुछ ऑप्शंस हैं, जैसे कि डायरेक्ट बैंक ट्रांसफ़र कर सकता हूँ मैं, कैश ऑन डिलीवरी सेलेक्ट कर सकता हूँ, कार्ड के थ्रू पे कर सकता हूँ। कैश ऑन डिलीवरी तो फिर कोई फ़ायदा ही नहीं है दिखाने का, वो तो आपको ऑलरेडी आता होगा। मैं यहाँ पे कहता हूँ कि भाई मैं कार्ड से ऑनलाइन पेमेंट करने को तैयार हूँ। आप यहाँ पे गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम, ये वो सारे ऑप्शंस ऐड कर सकते हो, मैं आपको वीडियो के अंदर बता दूंगा। ऑल राइट, सो मैं फटाफट यहाँ पे कार्ड डिटेल्स प्रोवाइड कर रहा हूँ। सो मैंने यहाँ पे कार्ड नंबर टाइप कर दिया। इसके बाद यहाँ पे एक एक्सपायरी डेट प्रोवाइड कर रहा हूँ मैं अपने कार्ड की, एंड यहाँ पे मैं अपना सीवीसी नंबर प्रोवाइड कर रहा हूँ। ये कार्ड डिटेल देख के खुश होने की ज़रूरत नहीं है, ये एक डेमो कार्ड है जो कि इसी वेबसाइट के ऊपर टेस्ट करने के लिए बनाया गया है, ठीक है। तो आप भी चाहो तो इसको यूज़ कर सकते हो। पेमेंट यहाँ पे रियली में मेरे बैंक अकाउंट से नहीं कट रहा, ये एक टेस्ट अकाउंट है, ठीक है। तो आप यहाँ पे बहुत ही ईजिली इस नंबर डिजिट को यूज़ कर सकते हो। और यहाँ पे आपको फ्यूचर का कोई भी डेट देना होता है जो कि एक्सपायर्ड ना हो। ये करने के बाद मैंने यहाँ पे प्लेस ऑर्डर के ऊपर क्लिक किया और आपको यहाँ पे वेट करना है। तो आप देखोगे ये प्रोडक्ट हमारा यहाँ पे प्रोसेस हो रहा है और पेमेंट हमारा यहाँ पे भी प्रोसेस हो रहा है। ऑल राइट, सो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, thank you, your order has been received, और आपके पूरे के पूरे डिटेल्स यहाँ पे आ जाएंगे जो भी आपने पे किया है एंड ऑल। तो अब जो एडमिन है वो बैकएंड से आपका ऑर्डर अप्रूव कर देगा, आपको अपने ईमेल एड्रेस के ऊपर नोटिफिकेशन मिल जाएगा, जो इस वेबसाइट का मालिक है उसे भी एक ईमेल मिल जाएगा कि नया कस्टमर आपके सामने आया है, उसको ये प्रोडक्ट आपको भिजवाना है। करंटली मैं आ चुका हूँ अपने वेबसाइट के डैशबोर्ड पे और यहाँ पे अगर मैं जाता हूँ कॉमर्स के अंदर ऑर्डर के सेक्शन में तो एक ऑर्डर मुझे यहाँ पे रिसीव हुआ है। जो भी इस वेबसाइट का ओनर होगा, इस ECommerce website का ओनर होगा, उसे यहाँ पे ऑर्डर्स दिखाई देंगे। आप देख सकते हो एक ऑर्डर यहाँ पे है, दो मिनट पहले मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा ताकि मैं ऑर्डर डिटेल को देख सकूं कि हाँ भाई मुझे क्या चीज़ भेजनी है, कौन से एड्रेस पे भेजनी है और उस पर्सन का डिटेल क्या है। ये आप यहाँ पे रीड आउट कर सकते हो। अगर जो ये प्रोडक्ट आपके पास है तो आप यहीं से इसको या तो रिफंड कर दो, कैंसिल कर दो, ये वो। मैंने कहा हाँ भाई है कंप्लीटेड, मैं इसको एक्सेप्ट करता हूँ और यहाँ से मैं इसको अपडेट करता हूँ।
ताकि कस्टमर को भी दिख जाए कि हाँ मेरा ऑर्डर जो है वो एक्सेप्ट हो गया है। सेम काम आप बाहर से भी कर सकते हो। यहाँ पे जो आपको पहले दिखा रहा था ना वो प्रोसेसिंग के अंदर आप इस पर टिक लगा करके ना यहाँ से भी उसको कंप्लीट कर सकते हो। तो ये आपको ज़रूर करना है। अगर सेल्स की बात करें तो मैंने दस हज़ार के आसपास का ट्रांजैक्शन किया है अभी। तो अगर मैं यहाँ पे आपको एनालिटिक्स के अंदर जा करके दिखाऊँ तो आप देखोगे टोटल आज की जो सेल है ना वो साढ़े अठारह हज़ार रुपये की है और ऑब्वियसली मैंने ही इसको किया है। दो ऑर्डर मैंने उठाए हैं आज, जो भी ग्राफ होगा जो भी है वो सब कुछ यहाँ पे ये आपको बना करके देने वाला है एंड सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हो। तो ये कुछ क्विक ओवरव्यू था इस वेबसाइट के डेमो का, ताकि आपको स्टार्टिंग में ही ये आइडिया हो जाए at the end of this video आप यहाँ पे क्या बना करके रेडी करने वाले हो। और भी बहुत कुछ है इस वेबसाइट के अंदर जो कि हम साथ साथ बनाते हुए डिस्कस करेंगे, वरना ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा बड़ी बन जाएगी। एक रिक्वेस्ट आपसे और करना चाहूँगा, स्क्रीन पे नीचे की तरफ आपको मेरे सोशल मीडिया के लिंक दिख रहे होंगे, इंस्टाग्राम के लिंक दिख रहे होंगे, प्लीज़ मुझे वहाँ पे फॉलो करें एंड वहाँ भी अलग अलग प्लेटफॉर्म पे मुझे सपोर्ट करें। डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। अब क्योंकि ये एक ECommerce website है तो इसका ऑनलाइन प्रेजेंस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि लोग ऑनलाइन आएंगे, शॉपिंग करेंगे, राइट। तो इसे बना के अपने कंप्यूटर पर तो रखना नहीं है, इसे ऑनलाइन भी लेकर के जाना है। तो मैं इस वेबसाइट को ऑनलाइन बनाने वाला हूँ, लाइव बनाने वाला हूँ डोमेन एंड होस्टिंग के ऊपर। लेकिन अगर आप करंटली स्टूडेंट हो या किसी रीज़न से आप अफोर्ड नहीं कर सकते, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेक करें, आपको दो वीडियो का लिंक मिलेगा। पहली वीडियो के अंदर मैंने ये बता रखा है कि WordPress को अपने ही कंप्यूटर पे कैसे इंस्टॉल करना है। तो जो काम मैं ऑनलाइन कर रहा हूँ ऑनलाइन सर्वर्स के ऊपर, वही काम आप ऑफलाइन अपने कंप्यूटर पे भी कर सकते हो। दूसरी वीडियो के अंदर मैंने ये बता रखा है कि इन फ्यूचर अगर आपका मन करता है कि इस वेबसाइट को ऑनलाइन लेकर के आना चाहिए, तो कैसे आप अपनी वेबसाइट का बैकअप फाइल जनरेट करोगे और उसे ऑनलाइन server के ऊपर माइग्रेट करोगे। सो मेक श्योर डिस्क्रिप्शन में दिए हुए वीडियोस को चेक ज़रूर करें। किसी भी तरीके की वेबसाइट को बनाने के लिए और उसे ऑनलाइन लेकर के आने के लिए हमें कम से कम यहाँ पे दो चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है। एक होता है डोमेन नेम, दूसरा होता है होस्टिंग। डोमेन नेम होता है नाम, पहचान, आइडेंटिटी, जैसे Google dot com, Facebook dot com, YouTube dot com. हमारे केस में यहाँ पे DomainRacer डॉट कॉम। ऐसे ही आपने भी इस ECommerce website के लिए कुछ ना कुछ नाम सोचा होगा, वो कहलाएगा आपका डोमेन नेम। अगर आप DomainRacer डॉट कॉम पे आओगे तो यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल करके अपने लिए एक डोमेन नेम को सेलेक्ट कर सकते हो। होस्टिंग होता है आपका स्टोरेज प्लेस, जहाँ पे आपकी वेबसाइट की सारी फाइलों को आप स्टोर करके रखोगे। तो हमें करंटली डोमेन एंड होस्टिंग दोनों की रिक्वायरमेंट है, तो आपको आना है DomainRacer डॉट कॉम पे। यहाँ से आपको जाना है वेब होस्टिंग के पेज के ऊपर। आप यहाँ पे रीड आउट कर सकते हो। DomainRacer आपको लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी प्रोवाइड करते हैं, pure S S D disk space. इन दोनों के कॉम्बिनेशन से आपकी website secured and twenty times faster load होती है। इसी के साथ साथ आपको फ्री एस एस एल सर्टिफिकेट भी यहाँ पे मिल जाता है। प्राइसिंग प्लान की अगर हम बात करें तो बेसिक प्लान स्टार्ट होता है फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ से, जिसके अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, एक G B S S D की स्टोरेज है, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, पाँच जी बी की बैंडविड्थ है और लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है। पर्सनल प्लान के अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, अनलिमिटेड एस एस डी की स्टोरेज है, अनलिमिटेड ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, बैंडविड्थ अनलिमिटेड है, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है और प्रीमियम एस ई ओ टूल आपको फ्री मिलता है। सिल्वर प्लान के अंदर आप तीन वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है।
एडवांस प्लान के अंदर आपको एक डोमेन नेम फ्री मिल जाता है, अनलिमिटेड वेबसाइट्स को यहाँ पे होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। एडवांस प्लान आईटी इंडस्ट्री वालों के लिए, फ्रीलांसर्स के लिए, वेब डिज़ाइनर डेवलपर्स के लिए बेस्ट है, क्योंकि यहाँ पे अनलिमिटेड वेबसाइट्स को होस्ट किया जा सकता है। तो आप काफ़ी सारे क्लाइंट्स की वेबसाइट को यहाँ पे ऑनलाइन लेकर के आ सकते हो। और इन तीनों ही प्लान के अंदर आपको प्रीमियम एसईओ टूल फ्री मिलता है, जिसकी हेल्प से आप अपने वेबसाइट की एसईओ कर सकते हो और उसे रैंक करा सकते हो। तो आप अपने बजट, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से DomainRacer डॉट कॉम पर आकर के किसी भी प्लान को सेलेक्ट कर सकते हो। बट मैं रिकमेंड यही करूँगा, ECommerce website है, सो बेटर यही रहेगा कि सारे रिसोर्सेज आप अनलिमिटेड ले, तो एटलीस्ट अगर आपका बजट कम भी है तो इसकी तरफ कम से कम ज़रूर जाए, मैक्सिमम जो आपको सूट करे। मैं करंटली यहाँ सिल्वर को सेलेक्ट कर रहा हूँ। ड्यूरेशन को पे टिक लगा के मैंने यहाँ पे व्यू मोर के ऊपर क्लिक किया। यहाँ से आपको अपने लिए डोमेन नेम सेलेक्ट करना है, डॉट कॉम डॉट इन जो भी चाहिए हो वो सेलेक्ट करें, चेक पे क्लिक करें। ये दो लोगों का मैच नहीं होना चाहिए है, तो अगर आपका मैच कर गया किसी और के साथ तो स्पेलिंग्स में चेंजेस करें। और एक बार जब ये अवेलेबल हो जाता है तो सिंपली आपको नीचे स्क्रॉल करके कंटिन्यू पे क्लिक करना है। डिटेल्स को रीड आउट करके अगेन कंटिन्यू करें, कंटिन्यू करें। एंड जिस तरीके से आप ऑनलाइन शॉपिंग करते हो, अपना अकाउंट क्रिएट करते हो, उसी तरीके से यहाँ भी आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना है, अपने बेसिक डिटेल्स प्रोवाइड करने हैं, ईमेल एड्रेस पासवर्ड जनरेट करना है और अपने ऑर्डर को कंप्लीट कर लेना है। ये प्रोसेस एक बार आप पूरा कर लेते हो तो आपको आना है मेन पेज पे। यहाँ से आपको जाना है लॉगिन के पेज के ऊपर और ऑर्डर कंप्लीशन के टाइम पे जो ईमेल एंड पासवर्ड आपने प्रोवाइड किया था वो फिल करके सिंपली आपको लॉगिन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो ये आपका डैशबोर्ड है, जितने भी सर्विसेज आपने ऑप्ट किए होंगे वो आपको यहाँ पे दिखेगा। सर्विसेज के ऊपर क्लिक करें एंड जिस भी डोमेन नेम के ऊपर आपको अपनी वेबसाइट को ऑनलाइन लेकर के आना है सिंपली उसके एक्टिव बटन पे क्लिक करें। राइट हैंड साइड पे नीचे एक ऑप्शन मिलेगा log in to C panel, simply उसके ऊपर क्लिक करें। तो ये आपका सी पैनल यानी कि कंट्रोल पैनल है। आप यहाँ पे चेक कर सकते हो DomainRacer के वेब होस्टिंग सर्वर्स में आपको हंड्रेड प्लस ऑप्शंस यहाँ पे मिलते हैं, जैसे कि ईमेल्स को हैंडल करने के बहुत सारे टूल्स हैं, जेट बैकअप के बहुत सारे टूल्स हैं, फाइल्स को हैंडल करने के बहुत सारे टूल्स हैं, ऐसे ही बहुत सारे टूल्स यहाँ पे दिए हुए हैं। हमें करंटली WordPress पे काम करना है तो यहाँ पे ये मिनिमाइज हो सकता है तो इसको मैक्सिमाइज कर लेना। ऐप इंस्टॉलर के सेक्शन में आपको जाना है WordPress के अंदर और यहाँ से आपको इंस्टॉल नाउ के ऊपर क्लिक कर देना है। मेक श्योर यहाँ पे H T T P S connection selected हो, आपका करेक्ट डोमेन नेम सेलेक्टेड हो जिसके ऊपर आप अपने वेबसाइट को ऑनलाइन लेकर के आना चाहते हो। डायरेक्टरी आपको यहाँ पे खाली छोड़ना है और WordPress का जो भी लेटेस्ट वर्जन आपको दिखता है वो यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है। WordPress के एडमिन पैनल को लॉगिन करने के लिए एक यूज़र नेम, एक पासवर्ड आपको यहाँ पे क्रिएट करना है। तो मैंने यहाँ पे पासवर्ड क्रिएट कर दिया है। मेक श्योर इस ईमेल एड्रेस को यहाँ से डिलीट करें और अपना करेक्ट ईमेल एड्रेस प्रोवाइड करें जो आप यूज़ करते हो, क्योंकि आपको ऑर्डर डिटेल्स, कॉन्टैक्टस फॉर्म के डिटेल और आपके वेबसाइट की सारी डिटेल्स वहीं पर रिसीव होने वाली है। इसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और सिंपली इंस्टॉल बटन के ऊपर क्लिक करें एंड WordPress के इंस्टॉल होने का वेट करें। तो WordPress यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है। अब आपको क्या करना है, आप अपने डोमेन नेम को जो भी आपने स्टार्टिंग में सेलेक्ट किया था, सिंपली आपको न्यू टैब के अंदर अपने डोमेन नेम को ओपन कर लेना है और आप चाहें तो पिछले टैब को यहाँ से कट कर सकते हो। इस लुक को इग्नोर करें, यहाँ पे आपको एक लुक दिखना चाहिए, हेलो वर्ल्ड ये वो ऐसा कुछ। इसका मतलब ये है कि WordPress यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है और जो लुक है ये हर साल चेंज होता रहता है, तो इसके लुक को इग्नोर करें। अब हमें WordPress के डैशबोर्ड को यानी कि इसके एडमिन पैनल को लॉगिन करना है। इस चीज़ के लिए आपको आ जाना है न्यू टैब पे और आपका डोमेन नेम यहाँ पे टाइप करें slash W P minus admin, आपका domain name slash W P minus admin ये लिख करके सिंपली आपको एंटर प्रेस कर देना है। WordPress को इंस्टॉल करने के टाइम पे जो यूज़र नेम एंड पासवर्ड आपने जनरेट किया था वो यहाँ पे फिल करके आपको लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। तो मैंने यहाँ पे डिटेल्स को फिल कर दिया है और सिंपली मैं यहाँ पे लॉगिन बटन के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ। तो ये हमारा WordPress का डैशबोर्ड है। इसे मैं यहाँ से कट कर रहा हूँ। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे जाए, व्यू साइट को एक न्यू टैब में ओपन करें और पिछले टैब को कट करें। तो एक टैब के अंदर आपका डैशबोर्ड है एंड दूसरे टैब में आपका यहाँ पे वेबसाइट है। और क्योंकि यहाँ पे हमने लॉगिन किया हुआ है तो कुछ एक्स्ट्रा ऑप्शंस आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। सबसे पहला काम जो हमें करना है वो ये है कि हमें यहाँ पे इसके लुक को चेंज करना है। WordPress में इसको हम कहते हैं थीम। थीम को इंस्टॉल करने के लिए डैशबोर्ड में आना है आपको, यहाँ से जाना है आपको अपीयरेंस और यहाँ से आपको जाना है थीम्स के सेक्शन में। ऊपर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐड न्यू, इसके ऊपर क्लिक करें एंड यहाँ से आपको सर्च करना है ओपन मार्ट। आप यहाँ पे उसकी स्पेलिंग को देख सकते हो। इसके लुक को इग्नोर करें, ये इन फ्यूचर थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है। आपको इसके स्पेलिंग के ऊपर ध्यान देना है एंड सिंपली आपको यहाँ पे इंस्टॉल के ऊपर क्लिक कर देना है। इंस्टॉल होने के बाद इसको एक्टिवेट करें। हमें करंटली एक ही थीम पे काम करना है, इसके अलावा आपको जो भी दिखता है उसके ऊपर क्लिक करें एंड सिंपली सभी को एक एक करके यहाँ से डिलीट करें। ऑल राइट, सो मैंने तीनों एक्स्ट्रा थीम को यहाँ से डिलीट कर दिया। मेक श्योर आपके पास सिर्फ एक ही थीम यहाँ पे एक्टिव हो। अगर आप अपने वेबसाइट पे आओगे, इसको रिफ्रेश करोगे तो इसका जो लुक है वो अब यहाँ पे चेंज हो चुका है और थोड़ा बहुत ये ECommerce website की तरह आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। अब अगर आप यहाँ पे आओगे ना तो बहुत सारी चीज़ें ये आपको बोल रहा है इंस्टॉल करो, यही सेम चीज़ें आपको यहाँ भी ये ऊपर बोलेगा get started with open mart. Simply आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पे प्लगइन्स के सेक्शन में क्लिक करें जो ये आपको रेकमेंड कर रहा है एंड सिंपली बारी बारी हर एक को आपको यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। बहुत सारे हैं ये नीचे, तो सबको देख करके आपको इंस्टॉल करना है। कहीं पे अगर ये अटक जाता है तो आप इसको रिफ्रेश करें एंड फिर से उसको इंस्टॉल करें। सारे प्लगइन इंस्टॉल एंड एक्टिवेट होने के बाद आप आ जाओगे ऊपर और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा डेमो इंपोर्ट, इसके ऊपर क्लिक करें एंड यहाँ पे ये आपको बोलेगा कि डेमो इंपोर्ट करने के लिए one click demo importer plugin की रिक्वायरमेंट है, तो आपको इसे यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है। मेक श्योर आप इसको इंस्टॉल ज़रूर करें। इन फ्यूचर अगर ये ऑप्शन यहाँ पे नहीं मिलता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आप देखोगे ये डेमो का ऑप्शन यहाँ पे खुल चुका है। इसको आप दूसरी जगह से भी इंस्टॉल कर सकते हो। अगर आपको ये यहाँ नहीं मिलता है तो आप जाओगे प्लगइन्स पे और प्लगइन के बाद आपको जाना है ऐड न्यू प्लगइन पे, और इस ऐड न्यू प्लगइन के पेज पे आपको नीचे आकर के यहाँ पे सर्च करना है वन क्लिक डेमो इम्पोर्टर। वही एज इट इज़ स्पेलिंग जो मैंने पिछले पेज पे आपको दिखाया, वो आप यहाँ से इंस्टॉल कर लेना और उसे एक्टिवेट कर लेना, ठीक है। ये हो जाने के बाद आप यहाँ पे आ जाओगे और इंपोर्ट डेमो के ऊपर आपको क्लिक करना है और वेट करना है। तो नीचे आपके पास कुछ टेम्पलेट्स रेडी हो जाएंगे जो कि आप यूज़ कर सकते हो। मैं करंटली ये टेम्पलेट यूज़ कर रहा हूँ, तो मैंने इंपोर्ट के ऊपर क्लिक किया और इस प्रोसेस के पूरा होने का वेट करें। ये कुछ मिनट्स का टाइम ले सकता है depending upon your internet connection, तो यहाँ पे आपको उसके लिए वेट करना है। तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो ये यहाँ पे कंप्लीट हो गया। मैं आता हूँ अपने वेबसाइट के ऊपर और यहाँ आकर के मैंने इसको रिफ़्रेश किया तो प्रॉपरली एक Ecommerce website यहाँ पे बन करके रेडी हो चुका है। हमें इसके अंदर बहुत सारे चेंजेस करने हैं जो कि मैं अब आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो ये हमारे वेबसाइट का क्विक ओवरव्यू है। अब यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें दिखेंगी, इसको इग्नोर करें, ये सारी चीज़ें मैं आपको करेक्ट करना यहाँ पे बता दूंगा। और एट द एंड यहाँ पे ये काफ़ी अच्छा निकल करके आएगा और काफ़ी अच्छा बनेगा। अब आप चाहें तो यहाँ पे ऊपर आकर के अपने डैशबोर्ड के ऊपर वापस आ सकते हो। अब हम यहाँ पे ये देखते हैं कि अगर आपको ये लोगो चेंज करना हो तो ये कैसे होगा। इस चीज़ के लिए आप आ जाओ अपने डैशबोर्ड में, यहाँ से आपको जाना है नीचे अपीयरेंस के सेक्शन में और अपीयरेंस से आपको जाना है यहाँ पे कस्टमाइज पे। ये सेम ऑप्शन आपको यहाँ भी मिलता है, तो आप इसको भी न्यू टैब के अंदर ओपन कर सकते हो। कस्टमाइज़र ओपन होने के बाद आपको यहाँ लोगो के पास आना है और यहाँ पे आपको एक पेंसिल का ऑप्शन मिलेगा, यानी कि एक एडिट का ऑप्शन मिलेगा। अगर ये साइड में आपको ना दिखे तो हो सकता है ये कोलैप्स हो। आप इसको यहाँ से मैक्सिमाइज करें। लोगो के पास आके इस एडिट के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे लोगो के सेक्शन में आपको चेंज लोगो के ऊपर क्लिक करना है। मीडिया लाइब्रेरी के अंदर इस थीम से रिलेटेड जो ऑलरेडी इमेजेस यहाँ पे प्रेजेंट है वो आपको दिखाई देगा। आप किसी भी इमेज पे क्लिक करके उसको लगा सकते हो। हमारे केस में जो लोगो है वो ये वाला है, क्योंकि जब मैं इसके ऊपर क्लिक कर रहा हूँ तो यहाँ पे लिख करके आ रहा है यूज्ड एज लोगो। इसका रेजोल्यूशन आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, इसकी विड्थ क्या है, इसकी हाइट क्या है। मेक श्योर ये रेक्टेंगुलर लोगो है इस थीम के अकॉर्डिंग, तो इससे मिलता जुलता कोई इमेज यहाँ पे अपलोड करे ताकि आपकी वेबसाइट का डिज़ाइन ज़्यादा ख़राब ना हो। अगर आपको कोई अपना लोगो अपलोड करना है तो आप अपलोड फाइल पे जाओगे, सेलेक्ट फाइल पे जाके अपने फाइल को सेलेक्ट कर लोगे, या फिर आप उसे ड्रैग कर सकते हो और यहाँ ला करके ड्रॉप कर सकते हो। एक बार ये इमेज आपका प्रीव्यू प्रोवाइड कर देता है तो सिंपली आपको सेलेक्ट के ऊपर क्लिक करना है स्किप क्रॉपिंग करें ताकि पूरा का पूरा लोगो यहाँ पे आपको दिखाई दे। इसके बाद सिंपली आपको पब्लिश के ऊपर क्लिक करना है और अपने वेबसाइट के ऊपर आकर के इसको रिफ्रेश करना है। तो आप यहाँ पे देखोगे लोगो आपका यहाँ पे चेंज हो चुका है। और भी इमेजेस है यहाँ पे तो आप उनको भी लगा सकते हो, स्मॉल स्क्रीन, लार्ज स्क्रीन। अगर आपका लोगो साइज़ में बहुत बड़ा होता है तो उसको यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो आप, ताकि वो दिखने में थोड़ा सा बेटर लगे। तो मेक श्योर इस चीज़ का भी आप यहाँ पे ध्यान रखें। एक चीज़ आप नोटिस करोगे, यहाँ लिखा हुआ है my blog, my WordPress blog. इसको चेंज करने के लिए नीचे ही ऑप्शन है, बट हो सकता है इन फ्यूचर ये यहाँ पे ना दिखाई दे, तो मैं आपको इसको दूसरे तरीके से रिमूव करना बता दूंगा। यहाँ पे अगर मैं आपको टाइटल बार में ऊपर दिखाऊं तो WordPress का लोगो आपको देखने को मिलेगा, जो कि मुझे नहीं रखना। अब यहाँ पे ना जनरली एक स्क्वायर इमेज ज़्यादा अच्छी लगती है, तो आप अपने लोगो को स्क्वायर फॉर्मेट में क्रिएट करके ऊपर लगाओगे तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि अगर मैं यही रेक्टेंगुलर इमेज लगा दूंगा तो वो स्ट्रेच हो जाएगा और अजीब दिखेगा। फिर भी यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल करें, साइट आइकन के सेक्शन में सेलेक्ट साइट आइकन पे क्लिक किया मैंने और ऑलरेडी हमारा लोगो अपडेटेड है तो यहाँ हमें दिख जाएगा। सेलेक्ट किया, ये आपको स्क्वायर बोलेगा बट मैं स्टिल इसको देख लेते हैं, स्किप कर दिया मैंने ताकि पूरा अप्लाई हो जाए, बट दिखने में अजीब लगेगा अगर आप ऐसा लगाते हो तो। तो मेक श्योर आप यहाँ पे स्क्वायर इमेज को ही अप्लाई करें। आप यहाँ पे चेक कर सकते हो ये लोगो यहाँ पे अप्लाई हो चुका है। ये इसलिए अजीब दिख रहा है क्योंकि मैं प्राइवेट ब्राउजिंग के ऊपर हूँ और मेरा थीम यहाँ पे डार्क है, लेकिन अगर यूज़र इसको नॉर्मल ब्राउजर पे देखेगा तो यहाँ पे आपका कलर कॉम्बिनेशन प्रॉपर दिखाई देगा। तो ये चीज़ हमने यहाँ पे चेंज कर लिया। अगर आपको ये इमेज चेंज करना हो जो आपको यहाँ दिखता है, बहुत ही ईजिली हो जाएगा। कस्टमाइज़र में रहते हुए आपको यहाँ क्लिक कर देना है ताकि इसके ऑप्शंस यहाँ पे खुले। अगर आपको ये लेदर बैग चेंज करना हो आप कर लो। लेदर बैग को चेंज करने के लिए सिंपली आपको चेंज इमेज के ऊपर क्लिक करना है और जो भी इमेज आपको अपलोड करना हो आप यहाँ पे कर सकते हो। अगर हम यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करेंगे तो एडिट का ऑप्शन है, आपको इनमें से कुछ भी चेंज करना हो आप बहुत ही ईजिली यहाँ पे कर सकते हो। आपको बस इसके ऊपर क्लिक करना होगा और ये प्लेन आपको दिखेगा, इसकी जगह पे आपको कुछ और लगाना है लगा सकते हो। फ्री शिपिंग की जगह पे अगर आपको यहाँ पे कुछ और दिखाना है वो भी दिखा सकते हो। जैसे कि मैंने इस फ्री की जगह पे कर दिया हंड्रेड परसेंट शिपिंग, सिर्फ आपको समझाने के लिए। ये लिख करके सिंपली आपको अपडेट के ऊपर क्लिक करना है तो आप देखोगे यहाँ पे वो आ चुका है। अगर अपने वेबसाइट के ऊपर जा करके हम लोग इसको रिफ्रेश करेंगे और नीचे आकर के अगर मैं इसको स्क्रॉल करूँ तो आप देखोगे चेंजेस यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो रहे हैं। सिमिलरली आपके पास यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आपको यहाँ पे कोई और लोगो लगाना है आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो और उसे अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे चेंज कर सकते हो। बहुत ही ईजिली WordPress के अंदर इन चीज़ों को आप परफॉर्म कर सकते हो। सिमिलरली आप इसके ऊपर क्लिक करें, इन चीज़ों को चेंज करें, जो भी आपको चेंज करना है आप यहाँ पे कर सकते हो। फुटर के अंदर मैं आता हूँ, अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ मोर अबाउट स्टोर, यहाँ पे अगर मैंने क्लिक किया तो मैं इसको भी बहुत ही ईजिली यहाँ पे एडिट कर सकता हूँ। आप यहाँ पे देखोगे चीज़ें यहाँ पे लोड हो रही है। तो मैंने इसको मोर अबाउट स्टोर की जगह पे अबाउट स्टोर कर दिया। एंड यहाँ भी अगर आपको कुछ चेंजेस करने हैं तो वो जो टेक्स्ट है वो यहाँ लिखा हुआ है। इसी तरीके से मुझे यहाँ पे लोगो को चेंज करना है तो मैंने क्लिक किया और यहाँ पे आकर के आप देखोगे इमेज का एक लिंक लगा हुआ है। आपको इसकी जगह पे अपनी इमेज जो है वो अपलोड कर देनी है। बहुत ही सिंपल है इसको परफॉर्म करना और आप फुटर के अंदर भी अपने अकॉर्डिंग सारे चेंजेस परफॉर्म कर सकते हो। पूरा हो जाने के बाद आपको सिंपली यहाँ पब्लिश के ऊपर क्लिक करना है ताकि आपके सारे के सारे चेंजेस यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाए। अब हम यहाँ पे देखते हैं कि ये जो मेरा मेन्यू बार है ये काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। सारी चीज़ें यहाँ पे दो दो बार आई है। ये सब लोगों का नहीं होगा, ये उनका होगा जिनका नेट वगैरह इंस्टॉल होने के टाइम पे थोड़ा सा स्लो था, तो ये मल्टीपल टाइम उसको कर देता है और ये मैक्सिमम लोग फेस करने वाले हैं। तो इस चीज़ के लिए आपको इसको कट कर देना है। यहाँ पे कट करने के बाद आप आ जाओगे अपने WordPress के डैशबोर्ड में, यानी कि आपका domain name slash W P minus admin. ये कहने के बाद आपको सिंपली आना है अपीयरेंस, और अपीयरेंस के अंदर आपको एक ऑप्शन मिलता है मेन्यू। सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। मेन्यू पे आने के बाद पहले तो मैं इन सभी को कट करूं, वैसे तो ये बार बार आएगा ही क्योंकि ये प्रीमियम थीम है तो आपको इसका प्रो वर्जन जो है उसका प्रमोशन कर रहे हैं, बट हम फ्री में यूज़ कर रहे हैं, don't worry about that. So हम नीचे आएंगे, यहाँ पे एक एंड पॉइंट है, बहुत सारी चीज़ें हैं, अलग अलग मेन्यूज़ यहाँ पे क्रिएटेड है। अभी जो लगा हुआ है ना वो एक्चुअली मेन्यू वन है। अगर मैं इसको स्क्रॉल करता हूँ तो वहाँ पे आप देखोगे ब्लॉग, कार्ट, सैम्पल पेज, ये वो। इसको हटाने का एज सच कोई इतना ईजी तरीका नहीं है, तो मैं आपको बहुत ही सिंपल वे में बताऊंगा कि हम इसको डिलीट कर देंगे और डिलीट करने के बाद हम एक नया क्रिएट कर लेंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आता हूँ और मैंने कहा मुझे एक न्यू मेन्यू क्रिएट करना है। मुझे मेन्यू का नाम यहाँ पे प्रोवाइड करना पड़ेगा। करेंटली ये सारे ऑप्शंस डिसेबल्ड है, तो मैंने कहा मेन मेन्यू, और इसके बाद मैंने कह दिया भाई ये मेन मेन्यू रहने वाला है। यहाँ पे आकर के मैंने क्रिएट मेन्यू के ऊपर क्लिक किया, तो अब ये जो मेन्यू है ना ये बेसिकली मेरा मेन जगह पे सेट हो जाएगा। तो अगर मैं अपने वेबसाइट के ऊपर आऊँ, यहाँ आकर के इसको रिफ्रेश करूँ तो आप देखोगे ये पूरा एरिया आपका ब्लैंक हो जाएगा क्योंकि मेन्यू यहाँ से हट चुका है और मेन मेन्यू के अंदर कोई कंटेंट हमने अभी तक रखा नहीं है। तो यहाँ पे आकर के अब हमें बताना पड़ेगा। तो यहाँ पे पेजेस के सेक्शन में मैंने व्यू ऑल पे क्लिक किया, मैंने कहा होम पेज दिखा दे, कार्ट का पेज भी दिखा दे जिसके ऊपर यहाँ लिखा हुआ है, चेकआउट का पेज दिखा दे, कॉन्टैक्टस का पेज दिखा दे, माय अकाउंट का पेज दिखा दे और इसके साथ साथ शॉप का पेज दिखा दे। विश लिस्ट भी मैंने कहा चलो दिखाई दो। ऐड टू मेन्यू के ऊपर मैंने सिंपली क्लिक किया ताकि इस तरफ वो आ जाए। यहाँ पे आते हैं, कैटेगरीज में देखते हैं कोई अच्छी कैटेगरी हमें मिलती है तो, जो कि नहीं मिली। तब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, कॉन्टैक्टस को उठा करके मैंने नीचे रख दिया। होम के बाद आ जाएगा हमारा let's take an example shop का पेज। शॉप के बाद आ जाएगा हमारा माय अकाउंट का पेज, जिसको उठा करके मैं यहाँ पे रख रहा हूँ।
माय अकाउंट के बाद हम रख सकते हैं यहाँ पे cart, checkout, wish list, let's go with ये। ये कह करके सिंपली मैंने यहाँ सेव पे क्लिक किया और अपने वेबसाइट के ऊपर आकर के इसको रिफ्रेश किया तो आप देखोगे मेन्यू बार यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। और बहुत ही ईजी था इसको करना। अगर मैं शॉप के पेज पे क्लिक करता हूँ तो शॉप का पेज ओपन हो जाएगा और आपको अपने प्रोडक्ट्स यहाँ पे देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये डायनामिक है तो WordPress के अंदर ऑलरेडी बना हुआ है। चेकआउट, कॉन्टैक्टस, ये सारे पेज बने हुए थे, बस हमने मेन्यू के अंदर थोड़े बहुत चेंजेस जो हैं वो परफॉर्म किया है। तो ये हमारा यहाँ पे कॉन्टैक्टस का पेज है। आपने नोटिस किया होगा बीच में ना एक लोडर आता है। जब मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ ना तो ये ओपन कार्ट लिख करके एक लोडर का इमेज आता है। आप इसको हटा भी सकते हो और आप इसकी जगह पे अपना लोगो भी लगा सकते हो। बहुत ही ईजी है उसको भी करना। यहाँ पे आप आ जाओगे उस चीज़ के लिए। अच्छा, एक चीज़ और है, अगर मैं यहाँ पे स्क्रॉल करता हूँ ना तो ये पुराना वाला आ रहा है जो कि मुझे रखना ही नहीं है। तो इस चीज़ के लिए हम क्या करेंगे, एक और मेन्यू यहाँ पे क्रिएट करेंगे। तो मैंने कहा यहाँ पे क्रिएट न्यू मेन्यू, या फिर अगर हम क्रिएट नहीं भी करेंगे तो भी शायद हमारा बात बन जाएगा। तो मैं अपीयरेंस पे आकर के दोबारा मेन्यू के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे मैनेज लोकेशन के ऊपर मैंने क्लिक किया तो नीचे मुझे ये ऑप्शन बताएगा स्टिकी वाला जो है वो कहाँ रखोगे, या हेडर अबव मेन्यू, मेन्यू के ऊपर जो है वो कहाँ रखोगे। तो मैं स्टिकी वाले को पहले तो चेंज करता हूँ। मैंने कहा भाई जो मेरा मेन मेन्यू है ना, स्टिकी वाला जो रुक जा रहा है वो भी मेरे को वही दिखाना है। तो अब अगर मैं यहाँ पे आता हूँ, सेव और रिफ्रेश करता हूँ तो अपने वेबसाइट के ऊपर आकर के आप देखो, अब जब हम इसे स्क्रॉल करेंगे ना तो वही एज इट इज़ मेन्यू मुझे यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो ये काम भी हमारा पूरा हो गया। अब हम बात करते हैं कि यहाँ पे अगर आपको किसी प्रोडक्ट को ऐड करना है, उसका प्राइस वगैरह दिखाना है, उसको सेल करना है तो वो कैसे होगा। इस चीज़ के लिए आप आ जाओ अपने डैशबोर्ड में वापस, यानी कि आपका domain name slash W P minus admin. यहाँ से आपको जाना है प्रोडक्ट्स के ऑप्शन में, और प्रोडक्ट के ऑप्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पे जाना है ऑल प्रोडक्ट पे। सबसे पहला काम जो आपको करना है वो ये है कि आपको इस वेबसाइट की सारी चीज़ों को डिलीट कर देना है, क्योंकि ये प्रोडक्ट तो आप सेल कर नहीं रहे हो और ये आपके किसी काम का नहीं है। तो इस चीज़ के लिए आपको यहाँ पे सारे प्रोडक्ट को सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद बल्क एक्शन में जाकर के मूव टू ट्रैश, इससे आपके प्रोडक्ट्स जो है वो डिलीट हो जाएगा और आपका वेबसाइट पूरा का पूरा खाली हो जाएगा। अभी मैं आपको यहाँ पे एक न्यू प्रोडक्ट ऐड करके दिखाता हूँ। तो प्रोडक्ट के सेक्शन में आपको जाना है ऐड न्यू के ऊपर, या फिर आप यहाँ भी क्लिक कर सकते हो और नए प्रोडक्ट को ऐड कर सकते हो। यहाँ से आपको प्रोडक्ट का टाइटल प्रोवाइड करना है। इस जगह पे प्रोडक्ट का नेम होगा। मैंने कुछ डमी चीज़ें यहाँ पे रखी हुई है, जैसे कि हमारे पास गोल्ड रिंग है, तो मैं यहाँ पे आ जाता हूँ और यहाँ पे आकर के मैंने कहा गोल्ड रिंग, ठीक है। यहाँ पे आपको प्रोडक्ट के बारे में डिस्क्रिप्शन प्रोवाइड करना है। मैंने एक डमी कंटेंट यहाँ पे रखा हुआ है जो भी आप लोगों को दिखाना चाहते हो। नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको ये बताना पड़ेगा ये प्रोडक्ट फिजिकल प्रोडक्ट है, तो आपको इनके ऊपर टिक नहीं करना है।
रेगुलर प्राइस क्या होता है इसका, मैंने कहा रेगुलर प्राइस है इसका टू थाउजेंड या फिर let's go with nine thousand. Sale price क्या है इसका, मैंने कहा सेल में हम इसको एट ट्रिपल नाइन के अंदर दे रहे हैं, तो एक हज़ार रुपये का डिस्काउंट हो गया, ठीक है। अगर आपको एक ही प्राइस पे दिखाना है तो सिर्फ पहला वाला फिल करना, मैं यहाँ पे ऑफर शो कर रहा हूँ, ठीक है। स्टॉक में आ जाओगे आप, इन्वेंट्री में आपके पास इसके कितने यूनिट बचे हुए हैं, तो मैंने कहा मेरे पास दस यूनिट बचा हुआ है और करंटली ये इन स्टॉक है, ठीक है। अगर आपको अनलिमिटेड स्टॉक दिखाना है तो इसको फिल मत ही करना। यहाँ पे आपको बताना पड़ेगा ये सिंपल प्रोडक्ट है, ग्रुप्ड है, क्या है, इसको आप एज इट इज़ खाली छोड़ सकते हो। ये प्रोडक्ट आपका किस कैटेगरी में आता है वो आपको यहाँ पे बताना पड़ेगा। मैंने कहा ये फैशन के अंदर है, मोस्ट पॉपुलर है ये। मैंने कहा न्यू अराइवल के सेक्शन में भी इसको दिखाना है और सेल लगा हुआ है तो सेल के सेक्शन में भी दिखाना है। इसी के साथ साथ अगर आपको न्यू कैटेगरी ऐड करना हो तो आप यहाँ पे जाएंगे और मैंने कह दिया इसको गोल्ड रिंग के कैटेगरी एक क्रिएट कर दे, तो मैंने यहाँ क्लिक किया, ऐड न्यू कैटेगरी के ऊपर क्लिक किया, तो बाय डिफॉल्ट ही यहाँ पे गोल्ड रिंग की कैटेगरी बन जाएगी और उस पर टिक लग जाएगा। नीचे आते हैं, इस प्रोडक्ट का टैग क्या है, तो मैंने कहा ये रिंग है और गोल्ड है। इसके बाद आपको नीचे आना है, प्रोडक्ट का बहुत ही छोटा सा डिस्क्रिप्शन जो आपको बाहर दिखाना हो, तो मैंने कहा चलो ठीक है दो लाइनें उठा लेते हैं, ये बाहर दिखा देंगे। और आपको इसको किस किस जगह पे दिखाना है वो यहाँ पे सेलेक्ट करें। प्रोडक्ट के मल्टीपल इमेजेस है तो यहाँ पे रखें, एक इमेज है तो यहाँ पे रखें। मैंने कहा सेट कर देता हूँ और अपने computer से ड्रैग एंड ड्रॉप करके इसको मैं अपलोड अपलोड कर देता हूँ। तो आप देखोगे एक बार इस प्रोडक्ट का प्रीव्यू यहाँ पे आ जाता है। इसके बाद सिंपली आपको सेट प्रोडक्ट के इमेज पे क्लिक करना है ताकि यहाँ पे आपको इमेज देखने को मिले। मल्टीपल इमेजेस के लिए यहाँ पे आपको लगाना है, ध्यान दे एक से ज़्यादा इमेज को आप यहाँ पे लगा सकते हो। ये हो जाने के बाद आप ऊपर आ जाओ और यहाँ से आपको पब्लिश के ऊपर क्लिक करना है ताकि ये प्रोडक्ट जो है वो पब्लिश हो जाए। यहाँ पे आपको उसका लिंक मिलेगा, सिंपली आप अपने प्रोडक्ट को इस लिंक को ओपन करके देख सकते हो ताकि आपको आइडिया हो जाए ये प्रोडक्ट आपका लिस्ट हुआ है या नहीं हुआ है। तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, ये रहा मेरा प्रोडक्ट का इमेज, ऐड टू कार्ट का ऑप्शन, गोल्ड रिंग, उसका एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन और उसका प्राइस। सेल लगा हुआ है, आप देख सकते हो पुराना प्राइस ये था लेकिन सेल में हम इतने में प्रोवाइड कर रहे हैं। और ये उसका डिस्क्रिप्शन है, प्रॉपर डिटेल्ड वाला। रिलेटेड प्रोडक्ट्स आपको नीचे मिल जाएंगे ताकि कस्टमर और किसी प्रोडक्ट को भी यहाँ पे बाय करे। एक चीज़ मैं नोटिस कर रहा हूँ, यहाँ पे डॉलर लगा हुआ है जो कि मुझे नहीं लगाना, तो इस चीज़ के लिए आप आ जाओ अपने सेटिंग्स में और आपको जाना पड़ेगा एक्चुअली वू कॉमर्स में। तो ऊपर आपको एक ऑप्शन मिलता है वू कॉमर्स और इसके अंदर आपको मिलता है सेटिंग्स, बट ये रहा, तो आप यहाँ पे क्लिक करोगे, यहाँ पे आपको अपने शॉप की सारी डिटेल्स प्रोवाइड करनी है, ठीक है। इस जगह पे आपको A to Z detail provide करना है ताकि आपको प्रॉपरली पैसा मिले। कंट्री यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी कंट्री से आप इस video को देख रहे हो, तो मैंने कहा इंडिया। अब इंडिया के अंदर आपको स्टेट बताना पड़ता है, तो मैं यहाँ पे ले लेता हूँ महाराष्ट्र, या जो भी आपको सही लगता है आपको वो सेलेक्ट करना है। तो मैंने कहा ये आपका पिन कोड, ये वो सारी चीज़ें आप यहाँ पे प्रोवाइड करोगे। इसी के साथ साथ शिपिंग लोकेशन क्या है आपका वो प्रोवाइड करें।
और यहाँ पे आपको सारी चीज़ें मिलती है, उनको प्रोवाइड करें। मैंने कहा कूपन कोड मुझे अलाउ करना है लोगों को, तो इसके ऊपर क्लिक करें। करेंसी यहाँ पे मैंने कह दिया इंडियन रुपी, तो आई एन डी आई, और इसके बाद आपको रुपी का सिंबल मिलेगा। ये करेंसी आपको लेफ्ट पे दिखाना है प्राइस के या राइट पे दिखाना है। यहाँ पे आकर के देखोगे तो करंटली वो लेफ्ट पे है और इसी तरीके से हम लिखते हैं। अगर आपको बाद में दिखाना हो तो आप यहाँ पे राइट रख सकते हो। इसके बाद आपको सिंपली सेव चेंजेस के ऊपर क्लिक करना है और अपने पेज के ऊपर आकर के इसको रिफ्रेश करना है। तो आप यहाँ पे देखोगे करेंसी यहाँ पे रुपी बन चुका है। बहुत ईजी होता है WordPress के अंदर किसी भी चीज़ को परफॉर्म करना। अगर हम अपने मेन वेबसाइट के ऊपर आकर के इसको रिफ्रेश करें तो न्यू अराइवल के सेक्शन में आपको ये प्रोडक्ट देखने को मिलेगा। अगर मैं यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करता हूँ तो ये देखोगे आप गोल्ड रिंग हमारा माइनस वन थाउजेंड यानी कि डिस्काउंट है, नीचे उसका प्राइस है और ये आप यहाँ पे देख सकते हो। इसी के साथ साथ हमने और भी कैटेगरीज के अंदर इसको लिस्ट किया था, होप सो हम उसको देख पाएंगे, वरना हमें स्लाइडर करना पड़ेगा। नीचे भी आप देख सकते हो कि आपको ये लिस्ट हुआ दिखाई देगा। हम जाते हैं यहाँ पे शॉप के पेज के ऊपर, तो आप देखोगे शॉप के पेज के अंदर भी वो कहीं ना कहीं लिस्ट हो चुका है। सीधे सेल के कैटेगरी के अंदर आपको ये देखने को मिलेगा। बहुत ही ईजी होता है किसी भी प्रोडक्ट को WordPress के अंदर with the help of WooCommerce यहाँ पे ऐड करना। अगर आपको किसी प्रोडक्ट में एडिटिंग परफॉर्म करना हो तो वो भी बहुत ज़्यादा ईजी होता है। आप आ जाओ प्रोडक्ट के अंदर, प्रोडक्ट के अंदर आपको आना है ऑल प्रोडक्ट्स के सेक्शन में। यहाँ से जो भी आपका प्रोडक्ट है सिंपली आपको यहाँ पे क्विक एडिट का ऑप्शन मिलता है, एडिट का ऑप्शन मिलता है, आप उसके ऊपर क्लिक कर सकते हो और डिटेल्स को आप यहाँ पे एडिट कर सकते हो। जो भी डिटेल्स आपने पहले प्रोवाइड किया था उसके अलावा कुछ और चेंजेस करने हैं तो आप यहाँ पे बहुत ही ईजिली उसको कर सकते हो। तो WordPress के अंदर चेंजेस करना भी बहुत ज़्यादा ईजी होता है। जैसे कि मैंने गोल्ड रिंग की जगह पे इसको सिर्फ रिंग कर दिया और आपको यहाँ पे मैं इसको अपडेट करके दिखाता हूँ और अपने वेबसाइट के ऊपर आकर के इसे रिफ्रेश करते हैं तो जहाँ भी वो गोल्ड रिंग लिखा हुआ था वो बन जाएगा रिंग। सी दिस, यहाँ पे आप चेक कर सकते हो कि प्रोडक्ट हमारा एडिट हो चुका है। अब वो चला गया यहाँ पे बिकॉज ऑफ स्पेलिंग, तो आप देखोगे रिंग यहाँ पे आ चुका है। इसी तरीके से आपको सारे प्रोडक्ट्स को डिलीट कर देना है जैसे मैंने पहले ही कहा, और अपने प्रोडक्ट अपने कैटेगरी के हिसाब से आपको लिस्ट करना है। अब हम यहाँ पे देखते हैं कि इसके ऊपर पेमेंट गेटवे कैसे लगाए, क्योंकि अगर मैं इसको बाय करना चाहता हूँ तो मैं नहीं कर सकता। अगर मैं इसको यहाँ से ऐड टू कार्ट करूँ और इस प्रोडक्ट को यहाँ पे बाय करने के लिए ट्राई करूँ तो ये बेसिकली मुझे अलाउ नहीं करेगा। कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन अभी तक हमने लगाया नहीं है और ऑनलाइन यहाँ पे कोई भी पेमेंट मोड यहाँ पे ऐड ही नहीं किया। तो आप देख सकते हो ये मेरा प्रोडक्ट है। अगर मैं इसको ऐड टू कार्ट करता हूँ जो कि ऑलरेडी हो चुका है तो यहाँ पे हमारे पास कार्ट जो है वो ओपन हो जाएगा। अगर मैं यहाँ चेकआउट के ऊपर क्लिक करूँ तो यहाँ पे मुझे अपने बेसिक डिटेल्स प्रोवाइड करने हैं, लेकिन उससे पहले यहाँ पे आप देखोगे sorry it seems that there are no available payment method for your state, please contact us if you required assistance और wish to make alternate arrangements. और प्लेस ऑर्डर करके कोई फ़ायदा नहीं है, ये सक्सेस नहीं होगा। तो यहाँ पे मुझे पेमेंट मेथड को जोड़ना पड़ेगा। इसे करना बहुत ज़्यादा आसान है। इसके लिए आप आ जाओ अपने डैशबोर्ड पे, यहाँ से जाना है आपको नीचे प्लगइन्स के सेक्शन में और प्लगइन से आपको जाना है यहाँ पे ऐड न्यू प्लगइन पे। ऐड न्यू प्लगइन पे जाने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और सर्च के ऑप्शन में आपको सर्च करना है स्ट्राइप।
S T R I P E, basically ये स्ट्राइप फॉर वू कॉमर्स है, ये वाला। करंटली इसके नाइन लैक्स डाउनलोड है। सिंपली आपको इसको इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करना है और इसे एक्टिवेट करें। एक्टिवेट होने के बाद आप नीचे आ जाओगे, अपने प्लगइन को आपको ढूंढना है जो भी आपने इंस्टॉल किया है स्ट्राइप फॉर वू कॉमर्स, वो आपको यहाँ पे देख लेना है। सिंपली आपको यहाँ पे क्या करना है, इसके सेटिंग्स पे क्लिक करें। अगर आपको ये ऑप्शन ना मिले तो लेफ्ट हैंड साइड पे वू कॉमर्स में जा करके आपको सेटिंग पे क्लिक करना है। बात एक ही है, दोनों ऑप्शन आपका सेम ही काम करता है। इसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। ये आपको एक अकाउंट क्रिएट करने को बोलेगा, तो ऑब्वियसली आपको एक स्ट्राइप का अकाउंट क्रिएट करना ही पड़ेगा। इस चीज़ के लिए मैं यहाँ पे न्यू टैब में ओपन कर रहा हूँ स्ट्राइप। जो वेबसाइट है वो स्ट्राइप डॉट कॉम है। सिंपली आपको इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ऊपर एक ऑप्शन है साइन इन, सिंपली इसके ऊपर क्लिक करें। यहाँ पे आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा कि अगर अकाउंट नहीं है तो आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हो, तो इसके ऊपर क्लिक करें। यहाँ पे आपको अपने बेसिक डिटेल प्रोवाइड करने हैं। नाम आपको वही प्रोवाइड करना है जो आपका बैंक अकाउंट के अंदर भी हो, तो ये पूरा आपको डिटेल फिल कर देना है। तो मैंने यहाँ पे डिटेल्स प्रोवाइड कर दिए हैं। इसके बाद सिंपली आपको क्रिएट अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। तो आप यहाँ पे चेक कर सकते हो अकाउंट हमारा यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। आपको अपने ईमेल एड्रेस के अंदर जाना है, वहाँ पे स्ट्राइप का एक मेल आया होगा, उस पर क्लिक करके आपको अपने अकाउंट को वेरीफाई करना है। सिंपली एक्टिवेट करना है वहाँ पे क्लिक करके। तो मैंने यहाँ पे अपने अकाउंट को वेरीफाई कर दिया है। अब यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन है। टेस्ट मोड को आप डायरेक्टली यूज़ कर सकते हो, लेकिन अगर आपको सच में बिजनेस करना है और ECommerce website के ज़रिए, अपने इस वेबसाइट के ज़रिए कस्टमर से पेमेंट रिसीव करना है, तो जो पेमेंट है वो पहले आपके स्ट्राइप अकाउंट में आएगा, जो कि एक पेमेंट गेटवे है, और स्ट्राइप से आपके बैंक अकाउंट में जाएगा। तो स्ट्राइप आपके बैंक अकाउंट में तभी ये पेमेंट भेजेगा जब आप अपने बैंक अकाउंट को लिंक करोगे, अपने डिटेल्स को वेरीफाई करोगे। ये करना बड़ा ही सिंपल है। यहाँ पे ऊपर ऑप्शन मिलेगा आपको एक्टिवेट अकाउंट, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड जो भी आपसे बैंक डिटेल या आपके नॉर्मल डिटेल पूछे जाए उसको फिल करें और अपने अकाउंट को प्रॉपरली कंप्लीट तरीके से यहाँ पे वेरीफाई करें। कोई पैसा नहीं खर्चने आपको इसके लिए, सारा कुछ फ्री है। मैं करंटली यहाँ पे टेस्ट मोड पे करके दिखा रहा हूँ क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास जो अभी स्टूडेंट है शायद बैंक अकाउंट नहीं होगा और खामखा आपको घर वालों का भी फिल करने की ज़रूरत यहाँ पे नहीं है। नीचे आपको एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पे पब्लिशर की, सीक्रेट की। अगर यहाँ ना मिले तो ऊपर डेवलपर ये वो अलग अलग ऑप्शंस हैं, ढूंढ लेना। बस मेन मुद्दा है कि आपको ये ढूंढना है। और क्योंकि मैंने अभी अपने अकाउंट को एक्टिवेट नहीं किया है यहाँ से, आई मीन वेरीफाई नहीं किया, तो मेरा टेस्ट मोड जो है ना वो एनेबल्ड है। अगर मुझे इसको बंद करना होगा ना तब जाके मैं रियल में पेमेंट उठा पाऊंगा किसी भी कार्ड से। बट करंटली हमारा टेस्ट मोड चालू है क्योंकि अकाउंट यहाँ पे एक्टिवेट नहीं है और मुझे करंटली टेस्ट मोड पे ही काम करना है। जब आप रियल पे काम करोगे तो टेस्ट मोड नहीं रखोगे, लाइव मोड रखोगे, ठीक है। यहाँ पे है मेरे पास पब्लिशेबल की, मैं इसको यहाँ से कॉपी कर रहा हूँ क्लिक करके और यहाँ पे आ गया मैं अपने पेमेंट गेटवे में। वू कॉमर्स के सेटिंग्स के अंदर जो हमने पेमेंट्स पे क्लिक किया था, अगर हम यहाँ पे क्लिक करें तो यहाँ पे एक ऑप्शन है एंटर अकाउंट की। अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो कहता है पब्लिशेबल की क्या है तुम्हारी। मैंने वो कॉपी किया था, मैंने यहाँ आकर के पेस्ट कर दिया। इसके बाद एक सीक्रेट की है मेरे पास। जब आप रियल मोड पे काम करोगे तो ये दोनों चीज़ें किसी के साथ शेयर मत करें। आई मीन WordPress पे तो करना पड़ेगा, उसके अलावा किसी और पर्सन को ये ना मालूम पड़े। तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ क्लिक करके मैंने इसको कॉपी किया एंड सीक्रेट की के सेक्शन में आकर के मैंने इसको पेस्ट कर दिया। नीचे और भी चीज़ें हैं बट वो हमें यहाँ पर प्रोवाइड नहीं की गई है, तो हम क्या करेंगे, टेस्ट कनेक्शन के ऊपर क्लिक करेंगे। ऑल राइट, सो यहाँ पे एक छोटा सा मिस्टेक है, यहाँ पे हमने लाइव मोड पे काम कर दिया बट यहाँ पे तो हम टेस्ट मोड पे है। तो यहाँ पे आ रहा हूँ मैं, टेस्ट मोड पे जा रहा हूँ, सीक्रेट की को मैंने पेस्ट कर दिया और पब्लिशेबल की को भी मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। ये करने के बाद मैंने कनेक्शन को टेस्ट किया तो आप देखोगे नीचे एक मैसेज आएगा यहाँ पे, कनेक्शन सक्सेसफुल। अब मैं यहाँ पे इसको सेव कर रहा हूँ, अकाउंट कीज सेव। अब आपको क्या करना है, जनरल में इन सब में जा जा के अपने सारे डिटेल को यहाँ भी वूकॉमर्स के अंदर भी अपने शॉप की डिटेल्स को फिल करके इसको भी आपको कंप्लीट कर लेना है। यहाँ पे नीचे आपके सामने कुछ ऑप्शंस हैं, जैसे कि पेमेंट मेथड है। अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो एनेबल एक्सप्रेस चेकआउट, मैंने कहा हाँ भाई करने दो। चेकआउट का पेज मिलेगा, प्रोडक्ट का पेज मिलेगा, कार्ट का पेज मिलेगा, ठीक है, आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हो। गूगल पे वगैरह लगाना है तो आप इसको भी कर सकते हो और यहाँ पे उसको भी रख सकते हो। अब मैं वापस आता हूँ इसके सेटिंग पे, एनेबल स्ट्राइप के ऊपर क्लिक किया कि भाई स्ट्राइप से पेमेंट करनी है और यहाँ पे ऊपर मैसेज क्या दिखाना है। मैंने कहा क्रेडिट कार्ड ना दिखाओ वरना लोगों को लगेगा कि सिर्फ क्रेडिट कार्ड एक्सेप्ट होता है। मैंने कहा पे online, तो मैंने कर दिया यहाँ पे पे online, तो ये मैसेज दिखाई देगा। डिस्क्रिप्शन आप खाली छोड़ दो और एनेबल टेस्ट मोड, क्योंकि हम टेस्ट मोड पे ही काम कर रहे हैं। और नीचे आता हूँ मैं, यहाँ पे देख लेते हैं हमारे पास क्या क्या ऑप्शंस हैं। नीचे आकर के कुछ खास ऑप्शन है नहीं, तो यहाँ पे मैंने कर दिया इसको सेव चेंजेस के ऊपर क्लिक। जब मैं इतना करता हूँ और अपने वेबसाइट के ऊपर आता हूँ, करंटली यहाँ पे कोई भी पेमेंट मेथड ऐड नहीं है। अगर मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पे एक पेमेंट मेथड जो है वो ऐड हो जाएगा। अब आप देख सकते हो पे online जो मैंने मैसेज दिया है वो आया। अब ये टेस्ट मोड है क्योंकि हम टेस्ट मोड पे ही काम कर रहे हैं। ये आपको एक बैंक अकाउंट डिटेल बता देगा, सीवीसी नंबर कोई भी डाल दो और कोई भी एक्सपायरी डेट डाल दो जो फ्यूचर की डेट हो, वो आप यहाँ पे फिल कर सकते हो और यहाँ पे अपने ऑर्डर को आप प्लेस कर सकते हो। बट करंटली ये काम नहीं करेगा, इसको सेटअप करना पड़ेगा। अब ये कैसे होगा, इस चीज़ के लिए आप आ जाओ ऊपर, आई थिंक पेमेंट के ही ऊपर जब हम वापस आएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन है मेरे पास डायरेक्ट बैंक ट्रांसफ़र। अगर आपको अलाउ करना है तो टिक मार्क कर दो। कैश ऑन डिलीवरी भी मैंने यहाँ पे कर दिया है। गूगल पे, फ़ोन पे वगैरह को भी आप यहाँ पे प्लगइन इंस्टॉल कर सकते हो और आप बहुत ही ईजिली उसके थ्रू भी पेमेंट यहाँ पे एक्सेप्ट कर पाओगे। यहाँ पे ऑलरेडी काफ़ी कुछ दिया हुआ है।
मैं स्ट्राइप के ऊपर जा रहा हूँ। स्ट्राइप पर जाने के बाद मैंने मैनेज के ऊपर क्लिक किया कि स्ट्राइप किस तरीके से काम करेगा। मैनेज पे क्लिक करने के बाद हमने इसको ऑलरेडी एक्टिवेट कर दिया है और यहाँ क्लिक करके आपको अपना की वगैरह पास करके सिंपली इसको सेव कर देना है। तो मैं यहाँ सेव के ऊपर क्लिक कर रहा हूँ। ऑल राइट, एक पेमेंट यहाँ पे हम करके देख लेते हैं। अब जब नीचे आओगे ना स्ट्राइप में तो आपका एक ग्राफ बनता है जो कि खाली रहता है और यही चीज़ आप पेमेंट के सेक्शन में जा करके भी देख सकते हो। सिमिलरली अगर मैं यहाँ पे आता हूँ ना, यहाँ पे आने के बाद नीचे स्क्रॉल करने पे ऊपर एक ऑप्शन है एनालिटिक्स। अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो ये एनालिटिक्स खाली है, कोई सेल नहीं है, कुछ नहीं है, कोई डेटा नहीं है मेरे पास। बट अब मैं यहाँ पे इसको फटाफट से एक डमी डेटा पास करके फिल करता हूँ और अपने ऑर्डर को मैं आपको कंप्लीट करके दिखाता हूँ। तो मैंने यहाँ पे डमी डेटा पास कर दिया है और इसमें मेरा डेटा करेक्ट नहीं है, लेकिन आप करेक्ट भरोगे। और यहाँ पे सारे ऑर्डर के डिटेल आ चुके हैं। कार्ड नंबर ये four two four two sixteen time भर दो, बारह या फिर सोलह टाइम आपको भरना है, ये एक्सेप्ट हो जाएगा। एक्सपायरी डेट कोई भी फ्यूचर की डेट डाल दो, तो मैंने यहाँ प्रोवाइड कर दिया इसको zero two two thousand fifty. C V C number कोई भी प्रोवाइड कर दो, ये एक्सेप्ट कर लेता है, बस कार्ड नंबर आपका ये होना चाहिए। और इसके बाद मैंने प्लेस ऑर्डर के ऊपर क्लिक किया, ये वेट करना इस जगह पे कुछ सेकंड्स का ये टाइम लेता है। आप देखोगे ऑर्डर यहाँ पे कंफर्मेशन की तरफ पहुँच चुका है और थोड़ी ही देर में यहाँ पे लिख करके आ जाएगा कि हमारा ऑर्डर जो है वो कंफर्म कर दिया गया है। Thank you, your order has been received, जो कि आप चेक कर सकते हो। सारी डिटेल यहाँ पे आ चुकी है। अब अगर मैं अपने स्ट्राइप के अकाउंट में आऊँ तो यहाँ पे मुझे एक सेल देखने को मिलेगा। मैं आपको रिफ्रेश करके दिखा देता हूँ, थोड़ी ही देर में आपको यहाँ पे एक सेल देखने को मिलेगा। लेकिन उससे पहले मैं आता हूँ अपने एनालिटिक्स पे। यहाँ पे अभी आपको कुछ देखने को नहीं मिलेगा। आपको जाना है वू कॉमर्स के सेक्शन में और यहाँ पे आपको जाना है अपने ऑर्डर के सेक्शन में। जब आप ऑर्डर के सेक्शन में जाओगे तो यहाँ पे एक ऑर्डर आपका प्रोसेसिंग में लगा हुआ है। आप इसके ऊपर क्लिक करके देख सकते हो, जो कि हमने डेमो में चेक किया। मैं करंटली इसको कंप्लीटेड कर रहा हूँ कि हाँ भाई ये कंप्लीट हो चुका है, पैसे मुझ तक पहुँच चुके हैं। जब मैं इसको एक्सेप्ट कर लूँगा तो यहाँ पे नीचे एनालिटिक्स के सेक्शन में मुझे वो अमाउंट जो है यहाँ पे रिफ्लेक्ट होकर के दिखाई देगा। आप चेक कर सकते हो एक सेल यहाँ पे हुआ है, कहता है एक प्रोडक्ट बिका है, इतने का बिका है। अब ऐसा नहीं है कि आपको पूरे पैसे मिल जाएंगे नौ हज़ार, दो ढाई परसेंट हर एक पेमेंट गेटवे अपना कमीशन जो है वो चार्ज करते हैं, तो आपको कट कटा के कुछ पैसे यहाँ पे मिलेंगे, बट हद से ज़्यादा भी नहीं काटते हैं, डोंट वरी, बहुत कम अमाउंट कटता है। तो मैं यहाँ पे देख लेता हूँ अगर ये शो कर रहा है तो। खैर यहाँ पे नहीं दिखा रहा है तो स्ट्राइप के अंदर दिखाएगा। मैं यहाँ पे आता हूँ, यहाँ पे आने के बाद मैंने इसको एक बार रिफ्रेश कर दिया। यहाँ पे हम नीचे स्क्रॉल करते हैं तो आप देखोगे नौ हज़ार की एक सेल आपको रिफ्लेक्ट होकर के दिखाई देगा। इसके नीचे अगर स्क्रॉल करेंगे तो इतने की सेल है। इनका कमीशन कट करने के बाद मुझे इतने रुपए यहाँ पे मिलेंगे। हर एक पेमेंट गेटवे दो ढाई परसेंट या तीन परसेंट कमीशन यहाँ पे चार्ज करते हैं। अगर आपने अपने बैंक अकाउंट को यहाँ से लिंक किया होगा तो तीन दिनों के अंदर ये पैसा आपके अकाउंट के अंदर ट्रांसफ़र हो जाएगा। डरने की कोई बात नहीं है, सच में आपको ये पैसा मिल जाता है, लेकिन टेस्ट मोड वाला पैसा नहीं मिलता। ये रियल में थोड़ी हमने पैसे खर्च किए हैं, ये तो टेस्ट अकाउंट था। तो इस तरीके से ये काम करता है।
तो यहाँ से मैं इसको कट कर देता हूँ और मैंने आपको पेमेंट वगैरह करके भी दिखा दिया है कि किस तरीके से ये सारा का सारा प्रोसेस यहाँ पे काम करता है। इसी तरीके से आपको और भी प्रोडक्ट्स यहाँ पे ऐड करने हैं, अलग-अलग कैटेगरीज क्रिएट करनी है एंड सारी चीज़ों को अपने अकॉर्डिंग चेंज कर लेना है। बहुत ही ईजी होता है WordPress के अंदर इसे परफॉर्म करना। यहाँ पे हम इस टाइटल को चेंज कर लेते हैं, तो इसके लिए मैं यहाँ पे आ गया। यहाँ के आने के बाद मैंने नीचे स्क्रॉल किया और सेटिंग के ऊपर गए। सेटिंग पे जाने के बाद मैंने इसको कर दिया साइबर मार्ट। साइट टाइटल के सेक्शन में ये WordPress वाली लाइन हटा दी। नीचे स्क्रॉल करके मैं यहाँ पे आता हूँ और यहाँ आकर के मैंने कहा सेव चेंजेस। इसके बाद आपको जाना है सेटिंग्स और वहाँ पे आपको जाना है परमालिंक्स। परमालिंक्स के सेक्शन में आपको एक ऑप्शन मिलेगा पोस्ट नेम, आपको ये सेलेक्ट करना है और सिंपली इसके बाद सेव चेंजेस पे क्लिक करें। यहाँ पे आकर के मैंने इसको रिफ्रेश किया तो इसी के साथ हमारा ECommerce website बन करके तैयार हो चुका है। अब मैं उम्मीद करता हूँ कि इसी स्टेप्स को फॉलो करके आप बाकी सारे प्रोडक्ट्स को भी यहाँ पे क्रिएट कर लोगे और ऐड कर लोगे। मेरी पूरी कोशिश थी कि इस video के अंदर आपको सारी चीज़ें स्टेप बाय स्टेप बहुत ही सिंप्लीफाई करके समझा दी जाए और उम्मीद करता हूँ मेरे स्टेप्स को फॉलो करके आपने इस वेबसाइट को क्रिएट कर लिया होगा। अगर ये video आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करें एंड कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर दें। चैनल पर न्यू है तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मैं मिलता हूं आपसे अगली video में। Thanks for watching guys.